So hey family, welcome back in my channel. तो अगर आपको मेरा नाम नहीं पता होगा, मैं हूँ प्रणव जाधव। और तो चलिए मैं देने वाला हूँ Kawasaki के बारे में full information. Kawasaki Ninja three hundred B S six के जो नॉर्म्स आने वाले हैं, जो नए लॉन्च हो गई है वो इंडिया में, तो हम वही देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। So family, Ninja three hundred B S six model जो है वो है वो आता है टू नाइन्टी थ्री सी सी के साथ, जो टू सिलेंडर के साथ आता है और मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है छब्बीस बी एच पी की, जो कि ग्यारह हज़ार पे पावर जनरेट करता है। ठीक है, तो अभी आते हैं टॉर्क पे। टॉर्क आपको मिलता है छब्बीस पॉइंट एक न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि दस हज़ार आर पी एम पे जनरेट करता है। तो अभी इसका जो इंजन है वो भाई ठंडा लिक्विड कूलिंग से होता है, एयर कूलिंग से होता है या ऑयल कूलिंग से होता है। सो, ये स्पोर्ट्स कार है, sorry not a car, it's a bike. So ये बाइक है और यहाँ पे आपको लिक्विड कूल मिलता है। स्पोर्ट्स बाइक है तो इसलिए यहाँ पे लिक्विड कूल देते हैं। आजकल तो ड्यूक में टू हंड्रेड में सभी इसमें लिक्विड कूल दे रहे हैं। आर वन फाइव में भी लिक्विड कूल है, जो आर वन फाइव का वर्जन टू था उसमें भी लिक्विड कूल है, वर्जन वन में I think so होगा। ठीक है छोड़ो, हम तो Kawasaki की बात कर रहे थे। ठीक है चलो, तो ठीक है हो गया है। तो लिक्विड कूल यहाँ पे मिल जाता है आपको। तो अभी करते हैं यहाँ पे फुल्ली डिजिटल मीटर जो है, जो डिजिटल मीटर रहता है कंसोल अपने आगे जो ड्राइवर हम देखते हैं आगे, तो उसे कहते हैं फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल। ठीक है, लेकिन यहाँ पे फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल नहीं मिलता अपने को, क्योंकि लगा था यार, एक्सपेक्टेशन थी लेकिन वैसा नहीं हुआ। तो यहाँ पे अपने को एनालॉग विद डिजिटल मीटर मिल जाता है। ठीक है, डिजिटल मीटर कंसोल वो भी ठीक है, जिसमें आपको odometer, gear shifting indicator, clock, trip meter, tachometer, speedometer, but fully digital console meter नहीं मिलता है आपको। सो, यहाँ पे हम बात करते हैं सीट हाइट की। सेवन एटी एम एम की सीट हाइट है इसकी। और यहाँ पे जो बंदा five five point four feet का जो होगा वो कंफर्टेबली यहाँ पे आप बैठ सकोगे वो गाड़ी पे। सो, अभी चलते हैं इसके ग्राउंड क्लियरेंस पे। यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिला है वन फोर्टी एम एम की। और वेट पे भी चलते हैं अभी। इसका ये गाड़ी का जो वेट है काफ़ी हल्का है यार, बुलेट तो भी वन नाइन्टी एट के जी की आती है, तो यहाँ पे हल्का मतलब दस टेन किलोस का यहाँ पे फ़र्क है थोड़ा। सो, यहाँ पे one seventy nine के जी की ये बाइक है। और अभी चलते हैं इसके सस्पेंशन पे। ठीक है, काफ़ी अच्छा वेट है इसका, हल्का वेट है। तो अभी चलते हैं इसके सस्पेंशन पे। फ्रंट सस्पेंशन है इसमें थर्टी सेवन एम एम के टेलीस्कोपिक फोक टेलीस्कोपिक फोक मुझे लगा यार अपसाइड डाउन देने चाहिए थे, लेकिन छोड़ो, ये भी अच्छे हैं। सो, अभी आते हैं इसके रियर सस्पेंशन पे। यहाँ पे आपको rear suspension five way adjustable preloaded suspension मिलता है, ठीक है। ये भी काफ़ी अच्छे सस्पेंशन है। और अभी चलते हैं टायर साइज़ के बारे में। टायर साइज़ आपको यहाँ पे मिलता है इलेवन ज़ीरो सेवेंटी एंड पीछे का जो मिलता है वन फोर ज़ीरो टेन, ठीक है। ये भी काफ़ी अच्छे टायर है। तो अभी चलते हैं इसके मेन मुद्दे पे, जो है इसका प्राइस। बताओ क्या फैमिली, बताओ क्या। तो यहाँ पे है एक शोरूम प्राइस मेरे पास, जो निकल के आती है थर्टीन पॉइंट एटीन लैक्स। ये वेरी कर सकती है, थर्टीन पॉइंट ट्वेंटी लैक्स भी हो सकती है। एक शोरूम है, ऑन रोड प्राइस जब शोरूम में अवेलेबल हो जाएंगी तब पता चल जाएगा। तो अभी चलिए, ये थी प्राइस। सो, यहाँ पे आपको फ्यूल इंजेक्शन मिल जाता है। फ्यूल इंजेक्शन अभी फ़िलहाल तो सब गाड़ियों में कंपलसरी हो गए हैं, क्योंकि यहाँ पे जो वन ट्वेंटी फाइव सी सी के जो गाड़ी ऊपर की जो गाड़ियाँ हैं उसमें भी फ्यूल इंजेक्शन आ रहा है, जैसे कि होंडा शाइन, होंडा यूनिकॉर्न, इनमें भी फ्यूल इंजेक्शन आ गया है, ठीक है। वन ट्वेंटी फाइव के टी एम जो वन ट्वेंटी फाइव थी उसमें तो ऑलरेडी फ्यूल इंजेक्शन आता ही था, जब लॉन्च हुई थी उसमें तो फ्यूल इंजेक्शन ऑलरेडी था, क्योंकि वो परफॉर्मेशन बाइक है तो उसके कारण उसमें फ्यूल इंजेक्शन देना बनता था, ठीक है। तो अभी चलते हैं kawasaki पे। kawasaki एक ऐसा ब्रांड है जो स्पीड को दर्शाता है, जो परफॉर्मेंस को दर्शाता है, लेकिन आज के जो ये जो टाइम है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जो ये है, वो ये जो सेंचुरी है यहाँ पे लोगों को पावर भी चाहिए और माइलेज भी चाहिए। तो आपके ऊपर है, आपको अगर माइलेज चाहिए होगा तो थोड़ी कम सी सी की गाड़ी लो। अगर kawasaki के फ़ैन होंगे तो थ्री हंड्रेड में एब्सोल्युटली जाओ, सबसे सस्ती एंड सबसे अच्छी बाइक है वो। फीचर भले ही कम मिलते होंगे, लेकिन आ, मैंने वही कहा ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आपको फीचर्स थोड़े ज़्यादा देने चाहिए kawasaki। आप अगर इतने प्राइस कर रहे होंगे साढ़े तीन लाख रुपए, तो आपको अपने फीचर्स बढ़ाने होंगे, ठीक है। क्योंकि आजकल Duke, K T M three ninety में फीचर्स आपसे थोड़े ज़्यादा है, लोडेड है। तो ये भी काफ़ी अच्छी गाड़ी है, ठीक है। और आपको यहाँ पे बता ही दिया है मैंने, सब इन्फॉर्मेशन बता दी है। So family, thank you for watching my video. अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक they देना, क्योंकि लाइक देने से लोगों के पास ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचता है ये वीडियो। तो thank you for watching, bye bye and take care. हाँ सो भाई ये है मेरा भाई, ये मेरे को पूछ रहा था आपको कितनी पेमेंट आती है।
तू डिसाइड करता सर।
तो अगर आप आप चाहते होगे ये मेरा भाई भी व्लॉगिंग करे मेरे साथ में, इसको भी लूँ, तो मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है।
Bye bye.
क्या देख रहे हो भाई?
भाई देख रहे हैं आपको कब पेमेंट मिलेगा।
ओहो।
पैसे भी तो चोरी कर रहे हैं आपके बैंक में से।
<laughs>